आप लोगों ने एक गाना सुना होगा, मंजिलें अपनी जगह है रास्ते अपनी जगह, जो कदम ही साथ ना दे दिल भला फिर क्या करे। तो अभी कई लड़कों की स्थिति इसी तरीके से है कि मंजिल पता है एनटीपीसी का एग्ज़ाम आने वाला है और रास्ता भी पता है कि पढ़ाई करना है, लेकिन कदम ही साथ नहीं दे रहे हैं, आगे ही नहीं बढ़ पा रहे हैं, कैसे पढ़ना है, हिम्मत ही नहीं बन रही है। तो भाई ऐसे ही लोगों के लिए ये सीरीज़ चलाया जा रहा है कि बहुत आसानी से खेल खेल में मज़े मज़े में कैसे हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं, ऐसे ट्रिक्स आप लोग को कहीं नहीं मिलेंगे। तो जय हिंद, नमस्कार, एक बार फिर से आप लोग का इस चैनल पर स्वागत है और बेहतरीन previous year question के बहुत आसान तरीकों के साथ हम लोग कुछ और नंबर सिस्टम के क्वेश्चन लेकर आए हैं। तो देखो, सीखो, एंजॉय करो। मैथ बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है, ठीक है, और इतना मज़ेदार है कि उसके मज़े हम लोग बहुत आसानी से लेंगे। देखो क्या कहा जा रहा है, एक दो अंकों की संख्या का और उसके अंकों को आपस में बदल देने से बनी संख्या का योग कितना है भाई, निन्यानवे। दोनों अंकों का अंतर तीन है, तो संख्या ज्ञात कीजिए। देखो दो अंकों वाली संख्या ना लड़कों को बहुत तंग करता है। लोग सोचते हैं ten x plus y, ten y plus x, अगड़म बगड़म करके बहुत लंबा जाता है। हम कहते हैं उतना करने का जरूरत ही नहीं है। कह रहा है कि दोनों अंकों का अंतर तीन है, तो देखो किसमें अंतर तीन आ रहा है। सात में से दो गया तो आता है पाँच, पाँच में से चार गया अंतर एक, छः में से तीन गया तीन और पाँच में से चार गया एक, तो अंतर तो बस इसी में तीन है, ऑप्शन नंबर बी में, ठीक है। और अगर दो दो ऑप्शन ऐसा दे दे जिसमें कि अंतर तीन हो, तो बोला जा रहा है कि अंकों को बदल बदल के उसको योग करोगे तो निन्यानवे आना चाहिए। तो देखो उल्टा पुल्टा करके उसको जोड़ के भी देख लेना, छत्तीस का उल्टा क्या होता है, तिरसठ का उल्टा क्या होता है, छत्तीस, जोड़ो तो छः तीन नौ, छः तीन नौ, जोड़ भी आ रहा है, तो आंसर ऑप्शन नंबर बी है। कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, बस ताड़ के क्वेश्चन को सॉल्व कर दोगे, ठीक है। इतना आसान तरीका हम बताते हैं। दो अंकों की संख्या के अंकों का योगफल पाँच है, जब अंक उलट दिए जाते हैं तो संख्या नौ हो जाती है। अब देखो योगफल पाँच है तो चेक करो, तीन दो पाँच, चार एक पाँच, दो तीन पाँच, चार एक पाँच, सब में नौ है, पाँच है योगफल। अब बोला जा रहा है कि संख्या नौ हो जाना चाहिए उलटने पर, तो संख्या नौ होना चाहिए, तो इस बत्तीस का उल्टा क्या होता है भाई, तेईस, ठीक है। बत्तीस में से तेईस घटाएंगे तो कितना है, बारह में से तीन गया नौ, आ गया, पहला वाला ऑप्शन ही हो गया, बाकी किसी में आएगा ही नहीं, संभव ही नहीं है, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है कि दो दो ऑप्शन में सारा कंडीशन फिट हो जाए, नहीं तो फिर सवाल का एग्जिस्टेंस ही खत्म हो जाएगा, सवाल बन ही नहीं पाएगा। बात समझ रहे हैं? तो सवाल का जो कंडीशन देता है उससे एक ही आंसर हमेशा आता है, इसीलिए ऑप्शन को अगर आप ध्यान से देखेंगे कुछ करने का जरूरत ही नहीं पड़ेगा। देखो तेईस को उल्टा करोगे तो क्या होगा, बत्तीस हो जाएगा, तो यहाँ नौ कम होने के बजाय नौ बढ़ गया, ठीक है, खत्म हो गया। इकतालीस को उल्टा करोगे तो चौदह बनेगा, तो ये नौ से तो बहुत ज़्यादा कम हो गया। एक चौदह को उल्टा करोगे तो इकतालीस बनेगा, ये भी बढ़ गया, ये भी खत्म हो गया, ठीक है। तो ये है ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन देखो कितना आसानी से सॉल्व करेंगे। क्या कहा जा रहा है, प्रज्ञा ने अपने जन्मदिन की पार्टी में, अनुपात से रिलेटेड सवाल है, ठीक है, एनटीपीसी का पूछा हुआ है। देखो पिछला क्वेश्चन भी क्या था भाई, एनटीपीसी का पूछा हुआ था। लगभग सारे previous year question को ही आपको इस सीरीज में मिलेगा और स्पेशली टारगेट वही है कि आरआरबी में जो भी क्वेश्चन कहीं भी किसी भी तरीके से पूछा हुआ है उसको आप लोग को सॉल्व करना सिखा दें। अगर बहुत अच्छा तरीके से कॉन्सेप्ट नहीं भी आता है तो भी एग्जाम में आप सही टिक करके आएंगे, इतना गारंटी है मेरा। देखो क्या कहा जा रहा है कि प्रज्ञा ने जन्मदिन पार्टी में क्या कहा भाई, सात अनुपात छः के अनुपात में पुरुष और महिला को बुलाया, आमंत्रित किया। पुरुषों की संख्या छप्पन थी, तो मेहमानों की कुल संख्या कितनी है? तो भाई पुरुषों की संख्या अगर छप्पन है, मतलब ये सात का मान कितना दिया हुआ है, छप्पन, ठीक है। सात का मान क्या है भाई, छप्पन। तो सात से छप्पन कटेगा कितनी बार में, आठ बार में। एक का मान क्या हो गया, आठ, और एक का मान अगर आठ है तो बोला जा रहा है कि मेहमानों की कुल संख्या, तो कुल मेहमान कितने हो गए, सात छः तेरह, तेरह का मान क्या होगा, तेरह गुना आठ, तेरह आठ कितना होता है भाई, एक सौ बारह। ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर हो गया। इतना भी नहीं करना पड़ता, अगर आप मेरे पिछले लेक्चर्स को सही से फॉलो कर रहे होंगे तो हम आपको सीधा सीधा तेरह सत्ते इक्यानवे, तेरह आठ एक सौ चार, ठीक है, हम आपको सीधा सीधा ये बताते हैं कि भाई देखो तेरह का मान निकालना है तो तेरह के पहाड़ा से भाग लगना चाहिए ना, अड़तालीस में लगेगा ना एक सौ आठ में लगेगा ना एक सौ बारह में लगेगा, एक सौ चार आएगा, ठीक है, तेरह आठ एक सौ चार। आया बात समझ में किस तरीके से सॉल्व करना है। तो अब अगला क्वेश्चन देखो, ये भी हम लोग बहुत आसानी से करेंगे। क्या कहा जा रहा है, एक से सौ तक, ठीक है, एक से दस तक शामिल प्रत्येक प्राकृत संख्याओं के घनों का योग कितना होगा, ठीक है, ये कहा जा रहा है घनों का योग निकालना है एक से दस तक का। तो देखो एक से एन तक, एन संख्याओं का, ठीक है, ध्यान से समझना, फॉर्मूला लिख लो, एक से एन तक किसका, प्राकृत संख्याओं के घनों का योग, घनों का योग कितना होता है भाई, योग होता है n into n plus one by two. ये क्या होता है, ये प्राकृत संख्याओं का योग होता है। तो जब घनों का योग करना होता है ना, तो इसका हम लोग कर देते हैं वर्ग। याद रखना घन के योग में करना है वर्ग, नॉर्मल वाले का वर्ग, ऐसा नहीं कि घन कर देना, ठीक है, आंसर ही नहीं आएगा। तो दस तक का करना है तो क्या होगा भाई, दस गुना ग्यारह बटा दो का पावर दो, यही काम करना है। अब देखो दो से दस कटेगा कितनी बार में, पांच बार में, मतलब ये क्या है भाई, ये पचपन का वर्ग है, और पचपन का वर्ग है, इकाई अंक पर पाँच है, तो पाँच का वर्ग पाँच ही तो नजर आएगा। ऑप्शन नंबर बीस का आंसर होना चाहिए। बस इतना सा काम करना है, ठीक है। अगर आपको फॉर्मूला पता है, ट्रिक पता है, तो बस इतना सा काम करना है। अब आप कहें कि सर अगर कहीं ऐसा हुआ कि दो दो ऑप्शन में पीछे पाँच रहा तब कैसे पता करेंगे, ठीक है। तो देखो बता देते हैं आप लोग को, जिस संख्या के पीछे पाँच होता है उसका वर्ग निकालने का तरीका, ठीक है, क्या है भाई तरीका। तो जैसे ये पचपन है तो पीछे पाँच है तो पाँच का वर्ग पच्चीस तो नजर आएगा ही, ये अगला संख्या पाँच है ना, तो इस पाँच में एक बढ़ा के इसमें गुना करो, पाँच का कितना तीस, थ्री जीरो टू फाइव, यही होगा वर्ग, ठीक है। अगर पैंतालीस का वर्ग निकालना है तो बताओ क्या होगा, पाँच का वर्ग पच्चीस, चार में एक बढ़ा के गुना करो, चार पच्चीस तीस, ठीक है। अगर किसी को पंचानवे का वर्ग निकालना है तो पाँच पच्चीस पच्चीस, नौ में एक बढ़ा के गुना करो, मतलब नौ गुना दस नब्बे। आ रहा बात समझ में कैसे करना है? ये सब ट्रिक जो आपको यूट्यूब पे बहुत सारा, बहुत सारे लोगों का मिल जाएगा, ठीक है। लोग अलग से इसको पढ़ाने के लिए वीडियो बना के अपलोड करते हैं कि देखो जिसके पीछे पाँच है उसका वर्ग निकालने का तरीका दो सेकंड में निकाल लो, ये वो, ये सब अनगिनत ट्रिक इस तरीके का हम अपने वीडियो लेक्चर में ही बता देते हैं, ठीक है। आपको सवाल के बीच में ही कई जगह हम बताते रहते हैं कैसे आपको शॉर्टकट यूज़ करना है, ठीक है। क्योंकि मेरा उद्देश्य यह है कि आपको सवाल सॉल्व करना सिखा दिया जाए, वीडियो बनाना और उस पर व्यूज़ बनाना, इसलिए हम यूट्यूब पर नहीं आए, ठीक है। देखो दो संख्याओं का योग 40 है, उनका गुणनफल 60 है, तो उनके व्युत्क्रमों का योग ज्ञात कीजिए, ठीक है। अब देखो व्युत्क्रम का योग जब भी निकालना होता है ना, तो सीधा सीधा बात ये याद रखो कि व्युत्क्रम का योग जो होता है वो हमेशा योग बटा गुणनफल के बराबर होता है, गुणनफल के बराबर होता है। तो योग कितना है भाई 40, गुणनफल है 60, जीरो से जीरो कट गया, दो से चार दो बार में, दो से छः तीन बार में, दो बटा तीन, ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर हो गया। आया बात समझ में, ठीक है। योग और गुणनफल का अनुपात होता है कौन, व्युत्क्रमों का योग। अब आप बोलेंगे सर ये तो ठीक है, बन जाएगा फटाक से, लेकिन इसका कॉन्सेप्ट क्या है? तो देखो कॉन्सेप्ट बहुत आसान है। जैसे ए और बी कोई दो संख्या है, तो इसके व्युत्क्रम क्या होंगे भाई, तो वन बाई ए जोड़ वन बाई बी, ठीक है। वन बाई ए पहला वाला का, वन बाई बी दूसरे वाले का, और बोलता है व्युत्क्रम का योग निकालना है, इसलिए हम लोग इसको जोड़ रहे हैं, ठीक है। बीच में जोड़ का साइन इसीलिए दिया क्योंकि इन दोनों व्युत्क्रमों को जोड़ना है। तो भाई जोड़ना है तो नीचे एलसीएम आएगा कितना, ए बी, ए से भाग लगाओगे तो बी बचेगा और बी से लगाओगे तो ए बचेगा। तो ऊपर क्या दिखा, ए प्लस बी मतलब कि योग, और नीचे क्या दिखा, ए बी मतलब कि गुणनफल, योग गुणनफल, ठीक है। इसका अनुपात कर देना है। तो इतना सारा मेहनत आपको नहीं करना पड़े, इसलिए अगर आप ये चीज़ याद रख लेंगे तो क्वेश्चन दो सेकंड भी नहीं लगेगा बनने में, ठीक है। तो आगे अगर कोई ऐसा क्वेश्चन दिखता है तो हम लोग डायरेक्ट यही काम करेंगे। कॉन्सेप्ट आपको समझा दिया गया है। अगर कहीं कोई चीज़ नहीं समझ में आए तो आप लोग कमेंट में बिल्कुल अपना बात कह सकते हैं, अपने विचार बताइए, पसंद आए ना पसंद आए, बड़ाई करनी हो, गाली देना हो, सब कुछ आप कर सकते हैं, किसी तरह का कोई रोक नहीं है, ठीक है। और अगला कौन सा चैप्टर आपको मुश्किल लगता है आप वो भी बताएं, उस पर लेक्चर लेकर आया जाएगा, ठीक है। अगला देखो सौ नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, पाँच से चौदह तक सभी प्राकृतिक संख्याओं के घनों का योग ज्ञात कीजिए, ठीक है। घनों का योग का अभी तरीका बताए थे क्या, n into n plus one by two का वर्ग। लेकिन याद रखो ये किससे क्या किसका था, तो एक से लेके n तक था, नहीं एक से चौदह तक रहता तब तो सीधा सीधा काम होता, लेकिन ये पाँच से चौदह तक है। तो भाई हम लोग पहले एक से चौदह तक का लिखेंगे तो कितना हो जाएगा, चौदह गुना पंद्रह बटा दो इसका वर्ग। अब इसमें से घटाना होगा क्या, ये पाँच से चौदह है तो चार तक का योग जो है वो घटा देना होगा। सोचो एक पाँच चौदह, ठीक है, एक दो तीन चार होते होते पाँच तक पहुंचे, पाँच से चौदह तक पहुंचे, तो पाँच के पहले जो चार था, एक से चार तक का योग अगर घटा देंगे तो फिर पाँच से चौदह तक बन जाएगा। तो चार तक का योग कितना होगा भाई, चार गुना चार से एक ज़्यादा पाँच बटा में दो का वर्ग, सीधा सा बात है। दो से चौदह कट गया सात बार में, मैंने पंद्रह सते एक सौ पाँच का वर्ग करना है, घटाओ, दो से चार कट गया कितनी बार में, दो बार में, मतलब पाँच गुना दस का स्क्वायर करना है। अब देखो बहुत आसान है, पीछे जिसके पाँच होता है उसका वर्ग निकालने का तरीका आप लोग को बताया, पाँच पचे पच्चीस और दस में एक बढ़ाओ ग्यारह, ग्यारह से दस को गुना करो तो ग्यारह दहे एक सौ दस, ठीक है। इसमें से क्या घटाना है भाई, दस का वर्ग सौ घटाना है। तो एक सौ दस पच्चीस में से अगर कोई सौ घटाए तो पीछे तो पच्चीस नजर आएगा ही, ऑप्शन नंबर बी। अगर दो दो ऑप्शन में रहता तो फिर एक सौ दस में से ये एक भी घटा लेते, कितना होता एक सौ नौ पच्चीस, ठीक है। तो आए बात समझ में कैसे आंसर पकड़ना है, जरूरी नहीं है कि पूरा नीचे तक सॉल्व करें, ठीक है। सॉल्व करना आता है इसका मतलब ये नहीं कि लास्ट तक सॉल्व करते चलेगा, एक नज़र हमेशा ऑप्शन पे रखो कि अरे पीछे पच्चीस में से जीरो घटता हुआ दिख रहा है तो पच्चीस ही नीचे तक पीछे नजर आना चाहिए इकाई दहाई अंक पे, ठीक है। तो एक नज़र हमेशा ऑप्शन पे बना के रखो। अगला क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है कि दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांकों के वर्गों का अंतर है छप्पन और दोनों क्रमागत विषम पूर्णांक ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो ऐसे अगर थोड़ा सा कैलकुलेशन फास्ट हो तो आप इसको बिना बनाए भी सॉल्व कर सकते हैं कि कैसे छप्पन आएगा, ठीक है। लेकिन फिर भी हम आपको तरीका बता देते हैं क्या कहा जा रहा है, उसका शॉर्टकट भी बता देंगे। पूर्णांकों के वर्गों का अंतर है छप्पन, ठीक है, मतलब कि A square minus B square आपको दिया हुआ है कितना, छप्पन, ठीक है। तो दोनों क्रमागत विषम पूर्णांक ज्ञात कीजिए, ठीक है, दोनों क्रमागत विषम पूर्णांक ज्ञात कीजिए। अब देखो ये जो चीज है इसको आप ऐसा भी तो लिखते हैं a plus B into A minus B, ठीक है, मतलब छप्पन। अब देखो छप्पन कैसे आता है, छप्पन आप लोग जानते हैं कि ये आता है आपका आठ सते छप्पन आता है, ठीक है, या चौदह चौका छप्पन आता है, ठीक है, बहुत तरीके से आता है। इसके अलावे अट्ठाईस दूना छप्पन आता है, अट्ठाईस दूना छप्पन आता है। तो आप इसको किस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, देखो संख्याओं के अंकों का योग, तो देखो इसमें किसका योग अगर हम लोग देखें तो सत्रह दूना चौंतीस और पैंतीस छत्तीस आ रहा है, तो छत्तीस और अंतर कितना है, उन्नीस में से सत्रह गया दो, तो छत्तीस दूना तो बहत्तर हो जाएगा, खत्म हो गया। तेरह और ग्यारह कितना होगा, चौबीस, और तेरह में से ग्यारह गया दो, चौबीस दूना अड़तालीस, ये भी नहीं हुआ। तेरह और पंद्रह कितना होगा, अट्ठाईस, और पंद्रह में से तेरह गया दो, अट्ठाईस दूना छप्पन, देखो ये वाला चीज़ लड़ गया ना, ठीक है। तो यहाँ पर जब ये पता चल गया आपको अट्ठाईस दूना छप्पन है, तो आप देख सकते हैं ऑप्शन में किसको जोड़ के अट्ठाईस आ रहा है और घटा के दो आ रहा है। घटा के दो तो सभी में था क्योंकि क्रमागत विषम पूर्णांक है, लेकिन जोड़ अट्ठाईस चेक करना था, तो तेरह और पंद्रह का जोड़ अट्ठाईस है, ये एक तरीका हो गया, ठीक है। अब देखो शॉर्टकट वाला तरीका जो है वो हम बताते हैं कैसे करना है। ये भी शॉर्टकट ही था, इसमें कोई ज़्यादा मेहनत नहीं है, लेकिन थोड़ा सा ज़्यादा सोचना था कि इसको जोड़ निकालें और ये वो, ठीक है। सीधा सीधा बात ये करना है कि वर्गों का अंतर छप्पन है तो सबका इकाई अंक देखो बस, ठीक है। नौ का इकाई अंक क्या होता है, नौ का वर्ग इक्यासी आएगा, पीछे एक आएगा। सात का वर्ग क्या होता है, उनचास का नौ, सात सते उनचास, ग्यारह में से नौ गया कितना हो गया दो, घट के दो आया पीछे छः आना चाहिए था। पंद्रह, पाँच का वर्ग होता है पाँच, तीन का वर्ग होता है नौ, तो नौ में से पाँच तो घटा नहीं, पंद्रह बनेगा, पंद्रह में से नौ घटेगा तो कितना आएगा छः। ऑप्शन नंबर बी में लड़ रहा है, ठीक है। सी में नहीं आएगा, तीन तिया नौ, एक का वर्ग एक, नौ में से एक गया तो क्या आएगा आठ, सी नहीं होगा। सात सते उनचास का नौ, पाँच पचे पच्चीस का पाँच, नौ में से पाँच गया तो क्या आएगा चार, ये भी छः नहीं आ रहा, ठीक है। तो बस इकाई अंक से भी हम लोग ऑप्शन चेक करके बना सकते हैं, ठीक है। वैसे ये क्वेश्चन ऑप्शन चेक करने का ही था। क्यों था ऑप्शन चेक करने का? क्योंकि इसमें बस एक ही जानकारी आपको दी हुई थी और वेरिएबल दो थे, ए और बी दो वेरिएबल थे। कोई भी समीकरण तभी सॉल्व होता है जब अगर दो वेरिएबल का क्वेश्चन है तो दो कंडीशन आपको दिया रहे। इसमें बस एक कंडीशन दिया हुआ था कि पूर्णांकों के वर्गों का अंतर दिया हुआ है छप्पन और कुछ नहीं दिया है, तो आपको ऑप्शन से ही पकड़ना था इस क्वेश्चन को, दूसरा कोई उपाय ही नहीं है। एक सौ दो नंबर क्या कहता है, बाग में संतावन छिहत्तर पेड़ हैं और पेड़ों को कुछ इस प्रकार पंक्तियों में व्यवस्थित किया गया, जितने पेड़ उतनी पंक्तियां। तो जब भी इस तरीके से अरेंज करते हैं ना कि जितने पेड़ उतनी पंक्तियां या जितने बच्चे उतनी पंक्तियां, इस तरीके से सजाया जाता है, तो हमेशा वर्गमूल निकालते हैं, ठीक है। क्योंकि देखो ये अगर इस तरीके से तुम लगाओगे, मान लो तीन तीन का लाइन है और तीन ही लाइन है तो तीन तीन नौ आएगा। तो उसी तरीके से अगर मान लो ए पेड़ थे और ए पंक्तियां हैं तो ये ए का वर्ग ही आता है संतावन छिहत्तर। तो कहने का मतलब कि हमेशा ऐसे क्वेश्चन में इसका क्या करना है, वर्गमूल करना है, मतलब रूट अंडर संतावन छिहत्तर का कितना मान होगा ये आप लोग को बताना है, ठीक है। तो देखो छः कब आता है, किस संख्या के वर्ग करने में छः आता है, या तो चार के वर्ग में पीछे छः आता है, चार चौका सोलह, या छः के वर्ग में पीछे छः नजर आता है। तो किसी भी ऑप्शन में पीछे चार तो है नहीं, तो छः वाला ऑप्शन ही होगा। अब पीछे छः दो दो में है, छिहत्तर में भी छप्पन में भी है। तो देखो आगे अगर सात है तो सात के वर्ग उनचास से कुछ ज़्यादा ही नजर आएगा जो कि संतावन है। पीछे पाँच है, पाँच का वर्ग पच्चीस होता है, ये बहुत कम है इससे संतावन से, ठीक है। तो आंसर ऑप्शन नंबर बी ही होना चाहिए, ठीक है। आया बात समझ में, कैसे पकड़ना है इसको, बिना सॉल्व किए हुए पकड़ में आ जाएगा कैसे वर्गमूल निकालना है, ठीक है। लेकिन मान लो कि नहीं आता है इस तरीके से दिमाग में बात, तो फिर आपको पूरा बनाना है। एक क्वेश्चन में आप लोग को वर्गमूल करने का तरीका भी बता देते हैं कैसे किया जाता है। देखो फाइव सेवन सेवन सिक्स, ठीक है, पीछे से दो दो अंक का जोड़ा लगाया जाता है, तो आगे है संतावन, ठीक है। तो संतावन किसके वर्ग से थोड़ा सा ज्यादा है ये सोचना है। तो देखो सात सते उनचास, अठी अठी चौंसठ हो जाएगा, तो ये संतावन जो है वो हमेशा सात के वर्ग से ज्यादा आएगा, ठीक है। तो सात यहाँ पहला अंक पे आएगा और सात ही इधर भागफल में भी पहले पहले नजर आएगा, जो केवल ऑप्शन नंबर बी में यहीं पकड़ में आ जाएगा, आपको बनाने का जरूरत भी नहीं पड़ेगा। लेकिन फिर भी अगर सीखना चाहते हैं तो देखिए सात सते कितना हो गया उनचास, और घट के क्या है आठ, बगल में सात और छः उतरा। अब इस सात में एक बार और सात जोड़ो तो कितना आ गया चौदह, और चौदह के बगल में ऐसी संख्या लिखनी है कि उतना ही हम लोग भागफल लिखें और गुना होके ये आठ सौ छिहत्तर नजर आ जाए। तो भाई अगर छः बार में लगाओगे, चार बार में लगाओगे चौदह चौका छप्पन रह जाएगा, सतासी तो आएगा नहीं। छः बार में लगाओगे तो छः छक छत्तीस का छः, बाकी तीन, चौदह छक चौरासी, पचासी, छियासी, सतासी, घट के क्या हो गया खत्म, तो छिहत्तर इसका आंसर आया, ठीक है। पूरा बनाने का जरूरत कभी नहीं होता एग्जाम में, अलर्ट रहिए हमेशा, एक नज़र हमेशा ऑप्शन पे। तीन से अट्ठारह तक सभी संख्याओं के वर्गों का योग बताओ। देखो घनों का योग तो बनाए थे, एक से एन तक, एक से एन तक के वर्गों का योग कितना होता है, इसका फॉर्मूला है थोड़ा बड़ा, इसलिए अलर्ट रह के ध्यान रखना। N into n plus one into two n plus one by six, ये है वर्गों का योग। आया बात समझ में? N into n plus one into two n plus one by six. अब तीन से अट्ठारह तक का चाहिए, तो अट्ठारह तक के वर्गों का योग एक से अट्ठारह तक का कितना होगा, अट्ठारह गुना अट्ठारह जोड़ एक कितना, उन्नीस गुना अट्ठारह दूना छत्तीस और एक कितना, सैंतीस, और बटा में छः। ये तो अट्ठारह तक का हुआ। और तीन से अट्ठारह तक चाहिए तो भाई एक और दो का घटा दो, तो इसमें से क्या करना होगा, दो तक का जोड़ जो है वो घटाएंगे। तो दो का तक, तक का तो ऐसे भी आप कर सकते हैं, एक का वर्ग एक होता है, दो का वर्ग चार होता है, मतलब इसमें से पाँच घटाने का जरूरत है। इतना लंबा लिखने से समय बर्बाद होगा और कुछ नहीं। छः से अठारह घटेगा तो कितना आएगा भाई, छः से अठारह घटेगा तो तीन आएगा, ठीक है। छः से अठारह तीन बार में कटेगा। अब दिमाग में अगर ये आ रहा हो कि इतना सारा गुना करना है, तो फिर अभी तक आप सही तरीके से लेक्चर देखे नहीं हैं, क्योंकि कभी भी हम गुना करने को अलाउ नहीं करते हैं। वो एकदम लास्ट ऑप्शन है जब कोई उपाय ना दिखे। सबसे पहले ये देखो ऑप्शन में चारों संख्या का इकाई अंक क्या है, एक दो तीन चार, सब अलग अलग है। इतने में ही मजा आ जाना चाहिए, मिठाई बांट दो इतने में खुश होके, ये हो गया रिजल्ट। क्यों? क्योंकि देखो नौ सते तिरसठ का तीन इकाई अंक पर, और फिर तीन तिया नौ, नौ इकाई अंक पर दिखा, घटाओ पाँच, नौ में से पाँच घटाया तो इकाई अंक पर क्या दिखना चाहिए, चार, ऑप्शन नंबर बी। आया बात समझ में? कैसे? नौ सते तिरसठ का तीन, तिरसठ में इकाई अंक पर तीन है ना, फिर इकाई अंक को इकाई अंक से ही गुना करो, तीन को तीन से गुना किया तो क्या दिखेगा, नौ दिखेगा। तो जब इकाई अंक से ही काम बन जा रहा है तो पूरा गुना करके क्यों अपना अकलमंदी दिखाएं कि भैया हमको आता है गुना करने, हम तो करके ही रहेंगे। ये काम नहीं करना है, बच के रहो इससे, ठीक है। देखो इसके बाद क्या है अगला क्वेश्चन, दो संख्याओं का योग बीस है, गुणनफल छियानवे है, तो संख्याओं का अंतर बताइए, ठीक है। तो देखो संख्याओं का योग दिया हुआ है, ए प्लस बी दिया हुआ है कितना, बीस, गुणनफल ए बी कितना दिया है, छियानवे, ठीक है। तो संख्याओं का अंतर बताओ। देखो भाई छियानवे देखते के साथ दिल में ख्याल आना चाहिए कि सोलह छह छियानवे होता है, ये जोड़ बीस है, तो संख्याएं जो है बीस से छोटी ही होंगी। तो बीस से कम में छियानवे लाने का दो तरीका होता है, सोलह छह छियानवे और बारह अट्ठे छियानवे, है ना। इसके अलावा कोई भी तरीका देखोगे तो उसमें एक संख्या बीस से ऊपर चला जाएगा, है कि नहीं, तुम करके देख लो। अब बारह अठे छियानवे में जोड़ के बीस तो आ रहा है, सोलह छः बाईस हो जाता है, तो ये वाला नहीं होगा, यही होना चाहिए संख्या बारह आठ। तो अंतर कितना हो गया भाई, बारह में से आठ गया चार, ऑप्शन नंबर है। कुछ भी नहीं करने का जरूरत है, हम बना के देखते ही नहीं है सवाल को, और आपको भी यही करना होगा एग्जाम में, क्योंकि तरीका आता ही नहीं है, हम ये मान के चल रहे हैं, ठीक है। बच्चे हमारे स्टूडेंट इतने साधारण हैं कि उनको मेथड आता ही नहीं है, गणित कभी पढ़ा ही नहीं, ठीक है, बस जुगाड़ लगाने में तेज है, ठीक है। तो जो बच्चे जुगाड़ लगाने में तेज हैं, भले गणित आता हो या ना आता हो, वो सही टिक करके आएंगे, इतना हम गारंटी दे सकते हैं, ठीक है। अब देखो मान लो, मान लो कि हम ये नहीं करना चाहते हैं, गणित आता है थोड़ा थोड़ा, तो उनके लिए भी बता दें कि कैसे सॉल्व किया जाता है, लेकिन वो तरीका है बहुत खतरनाक, ठीक है। खतरनाक इसलिए है क्योंकि इसमें फिर अलजेब्रा का फॉर्मूला लगाना पड़ता है। क्या होता है भाई, ए माइनस बी का होल स्क्वायर जो होता है वो ए प्लस बी के होल स्क्वायर घटाओ फोर ए बी के बराबर होता है, ठीक है। अब ए प्लस बी का होल स्क्वायर कितना, बीस का वर्ग चार सौ घटाओ चार गुना छियानवे, तो भाई मेरे बहुत आसान है, चार कॉमन ले लोगे तो सौ घटाओ छियानवे कितना आएगा, चार, तो चार चौका सोलह, तो ए घटाओ बी का मान मिल गया सोलह, सॉरी ए घटाओ बी के वर्ग का मान मिल गया सोलह, ए घटाओ बी के वर्ग का मान मिल गया सोलह, तो ए माइनस बी कितना होगा, रूट अंडर सोलह, मतलब कि चार। यही आंसर है। क्यों आंसर है? क्योंकि संख्याओं का अंतर पूछा जा रहा था, सीधे अंतर मिल गया, अलग अलग संख्या निकालने का जरूरत नहीं। एक तरीका तो ये है। दूसरा तरीका आप ये कह सकते हैं कि भाई ए प्लस बी है बीस, तो हम लोग ए का मान कह सकते हैं बीस घटाओ बीस घटाओ बी होगा, और उसके बाद दूसरा का ऑप्शन पे रख दें बीस घटाओ बी इंटू बी, फिर छियानवे, फिर द्विघात समीकरण को सॉल्व करके बी का मान निकालेंगे और उसके बाद फिर ए का मान निकालेंगे, फिर दोनों को घटा के बताएंगे। तो ये साबित करने का जरूरत नहीं है कि आप बहुत मेहनती इंसान हैं, ठीक है, आपको आंसर लाने से मतलब होना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखो क्या कहा जा रहा है, यदि दो संख्याओं का योग तीस है और उनका गुणनफल पचास है तो व्युत्क्रम का योग क्या होगा। तो कमेंट में बताइए आप लोग क्या होगा व्युत्क्रम का योग। क्वेश्चन दोबारा दिखा है, फटाक से बिना सॉल्व किए हुए बताना है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, तैयारी पूरी होनी चाहिए, सफलता आपके कदमों में होगी, गारंटी।